लोकसभा चुनाव 2024 का परिणाम आने के बाद में जिस तरीके से केंद्र में सरकार के गठन को लेकर तैयारियां चल रही है और एनडीए और इंडिया गठबंधन दोनों ही एक एक सांसदों को अपने पक्ष में करने का प्रयास कर रहे हैं, इसी दौरान राजस्थान की राजनीति से बड़ी खबर आ रही है कि हनुमान बेनीवाल के पास इंडिया गठबंधन का अब तक कोई फ़ोन नहीं आया है। ये अपने आप अपने आप में बहुत बड़ी बात है। हनुमान बेनीवाल खुद ने इस बात का खुलासा किया है कि अब तक उनके पास फ़ोन नहीं आया है, जबकि एनडीए वाले दावा कर रहे हैं कि हमने हनुमान बेनीवाल से संपर्क कर लिया है। कितनी सच्चाई है और बात में कितना दम है, हम खुद हनुमान बेनीवाल से जानना चाहेंगे। हमारे साथ खुद हनुमान बेनीवाल है। सर, आप बताइए कि पूरा मामला क्या है कि अब तक आपके पास इंडिया गठबंधन से फ़ोन नहीं आया या फिर एनडीए का आपके पास फ़ोन आया है?
नहीं देखिए, अब तक का तो बात ही नहीं होती ना। बात यह है कि जैसे ही एक तारीख को पोलिंग हुई सातवें चरण की, उस दिन इंडिया अलायंस की बैठक थी खड़गे जी के वहाँ पे, उसमें हम लोगों को आमंत्रित नहीं किया, मुझे आमंत्रित नहीं किया। उसके बाद चार की पोलिंग हुई, पाँच को फिर इंडिया अलायंस ने बैठक रखी, उसमें मुझे नहीं बुलाया। तो कल ही मैंने बात कही थी कि मुझे बुलाया नहीं, और जब पता किया तो कहा भाई छोटे दलों को बुलाना भूल गए। जब ये लोग बुलाना ही भूल गए तो इनके मन में क्या हो सकता है? अब ये स्टेट के किसी नेता के इशारे पे कर रहे हैं, खुद कर रहे हैं, इनको पता ही नहीं। कल शाम को खड़गे जी को फिर से टेलीफोन आया था और मुझे कहा साहब हमसे ये चूक हुई है, हम, हम इंटीमेट नहीं कर सके आपको। तो कोई नहीं, आगे इंटीमेट करेंगे जब चले जाएंगे। एनडीए और भाजपा के साथ तो मैं जाने से रहा, उनके साथ तो मैं कभी जाऊंगा भी नहीं, क्योंकि मैं लड़के उनसे अलग होकर आया था। ऐसा नहीं है कि मैं जनता के सामने जिस बात को लेकर वोट मांग के मैं आया हूँ, मुझे अगर मंत्री पदों का लालच होता 2003 से लेकर अभी तक मैं चला जाता कई बार। कौन रोक रहा था?
फिर भी फिर भी खबरें आ रही है कि आपसे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने संपर्क किया है या भाजपा के बड़े केंद्रीय नेता ने आपसे संपर्क किया, कितनी सच्चाई है?
किसी ने नहीं किया। वो अगर व्यक्तिगत मेरे दोस्त कोई बीजेपी के अंदर रहे, कोई चुनाव हार गए, कोई जीत गए, अगर कांग्रेस में कोई दोस्त है उनसे बधाइयाँ जरूर आपस में एक दूसरे, जैसे जैसे कांग्रेस पार्टी के मुकुल वासनिक ने मुझे बधाई दी, मुकुल जी ने, और अशोक गहलोत जी का टेलीफोन आया बधाई, सचिन पायलट का भी फ़ोन आया बधाई के लिए, मोहन प्रकाश जी का आया।
कोई संपर्क
ये कईयों के परसों आ गए, सचिन पायलट का कल आया था दोपहर बाद, और कईयों के फ़ोन नहीं आए और वो, वो दिल्ली जा जा कह रहे हम सीट जीता लाए जीता, उसमें मेरे क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन ये तय है कि तीन लाख वोट कांग्रेस ने नागौर में मुझे दिए और बीस लाख वोट आरएलपी ने कांग्रेस को दिए राजस्थान में। इसकी वजह से ही कांग्रेस की साख बची है। ग्यारह सीट जो आई है, इस ग्यारह के ग्यारह सीटों के अंदर बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के जवानों का, किसानों का पदाधिकारी जिन्होंने रात दिन एक कर दी, उस माहौल को हमेशा बनाए रखा मजबूती के साथ।
आपके पास जिन लोगों का फ़ोन नहीं आया उन्हीं की चर्चा हो रही है। आपने इशारों इशारों में कहा भी है कि Harish Choudhary और एक शेखावाटी के नेता यानी कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा आपके पास फोन नहीं आया, तो क्या गोविंद सिंह डोटासरा के मन में अब भी वही टीस है हनुमान बेनीवाल को लेकर? हरीश चौधरी के मन में अब भी टीस है, जबकि आपने तो गठबंधन कर लिया और आपने पूरा प्रयास किया था कि मैं खुद जीतूं, आसपास के लोगों को जीताऊं, फिर ऐसा क्यों?
2018 में तो गोविंद सिंह डोटासरा का टेलीफोन मेरे पास आया था कि मेरे सामने कैंडिडेट मत लड़ाओ, नहीं लड़ाया था मैंने 18 के अंदर, उनकी मैंने मदद की थी। आज आया कि नहीं आया उसको मैं नहीं कहना चाहता, लेकिन इस बार तो मैंने लक्ष्मणगढ़ से चुनाव भी लड़ाया था आरएलपी पार्टी को। लेकिन 18 का मैं बता दूं कि 18 के अंदर उनका टेलीफोन मेरे पास आया कि मेरे सामने उम्मीदवार मत लड़ाओ, नहीं तो मैं हार जाऊंगा, और मैंने नहीं लड़ाया। और Harish Choudhary मेरे पास खुद व्यक्तिगत रूप से ये कहने के लिए आए 2018 में कि आप खुद बाइतू से फार्म मत भरो, मैं आपका भाई हूँ, मैं मर जाऊँगा, तब मैंने नहीं लड़ा था। देखिए मेरे पास जो जो आए, जिन जिन के टेलीफोन 18-23 में आए, उन सब की मैंने मदद ही करी थी। लेकिन अब फ़ोन आएगा नहीं उससे मेरा कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। मैं इंडिया अलायंस का हिस्सा हूँ, मेरी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी राजस्थान के अंदर जो लंबी चलेगी, ये पार्टी हमेशा रहेगी। ये पार्टी का जो भविष्य है बहुत बड़ा उज्जवल भविष्य राजस्थान का। पहली पार्टी बनी, बड़े बड़े नेता हुए। ये जो मिर्धा यहाँ पे आरोप लगाते जा रहे हैं, इन्हें ये पार्टी बनाने को किससे रोका था? नाथूराम जी को रोका कि किसी ने पार्टी बनाने? चौधरी कुंभाराम जी बड़े बड़े नेता हुए राजस्थान के अंदर। लेकिन दुर्भाग्य से राजस्थान में कोई नई पार्टी नहीं बनी, पार्टी चली नहीं, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी दो ही पार्टियां राजस्थान के। मैंने पार्टी भी बनाई, प्रयास भी किया और हमेशा जवान किसान के लिए कर्ज माफी के आंदोलन को हवा दी देश के अंदर, किसानों के लिए सत्ता छोड़ी तीनों कृषि बिलों के खिलाफ, अग्निवीर योजना का देश में अगर विरोध किया तो हनुमान बेनीवाल ने किया। आज भी मैं वहाँ जाऊँगा और अग्निवीर योजना का विरोध करूँगा, आवश्यकता पड़ती तो दिल्ली कूच भी करूँगा, उस अग्निवीर को वापस खत्म कराएंगे हम। एनडीए और बीजेपी के खिलाफ रहूँगा मैं।
Harish Choudhary की समझ में आती है कि हनुमान बेनीवाल और हरीश चौधरी की अदावत लंबी समय से चली आ रही है, आप पे हमला भी हुआ था बाड़मेर में, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा ऐसा क्यों कर रहे हैं जबकि वो प्रदेश अध्यक्ष भी हैं और यहाँ की राजस्थान की राजनीति के वो सर्वे सर्वा भी है, फिर भी उन्होंने ना तो आपके पक्ष में प्रचार किया और ना आपके पास बधाई का संदेश है, ना आपके पास बुलावा आया।
प्रचार तो वो करते नहीं कि तो उसे यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ता नागौर के अंदर कि उनका कोई अलग से असर है। अब बधाई का संदेश दे या हमें कहीं उपयोग ले नहीं ले, वो तो उनकी मर्जी, वो अपनी पार्टी के प्रदेश तो, तो वो जाने। लेकिन मैंने तो फिर भी चित्तौड़गढ़ में गया था, मैं जालोर गया, पाली गया, मैं भोपालगढ़ गया तो तीस हज़ार की बढ़त मिलती, सब तमाम जगह हार गई आपके तमाम इलाकों में कांग्रेस पार्टी जोधपुर के अंदर सारी की सारी जो इनका इलाका था। मैं अगर जोधपुर जाता, दो तीन मीटिंग करता, जयपुर ग्रामीण में जाता, बीकानेर जाता, कोटा जाता, तो निश्चित रूप से सीटें जीतती कांग्रेस पार्टी। लेकिन कहीं न कहीं कांग्रेस के और कई नेताओं की भी इच्छा थी कि हनुमान बेनीवाल बाहर नहीं घूमे, नहीं तो और बड़ा नाम हो जाएगा, हमारी दिक्कत करेगा कांग्रेस के अंदर। वो ये भूल गए कि अभी हमें मोदी और बीजेपी को हराना है। वो हराने वाला छोड़ के वो अंदर ही अंदर सारा अंदर खाना इस तरह करने लगे।
मुझे भी ये यही सवाल पूछना है कि क्या वास्तव में आज भी कांग्रेस बंटी हुई है धड़ों में, क्योंकि उनके नेता चाहते तो हैं जीतना लेकिन एक मंच पर नहीं आते।
कांग्रेस एक धड़े में नहीं, पांच धड़े हैं कांग्रेस के।
बीजेपी के तीन चार धड़े और कांग्रेस के पांच धड़े हैं, वो तो आपको दिख जाएंगे थोड़े दिनों बाद अलग से। लेकिन हनुमान बेनीवाल इंडिया अलायंस के साथ है, बीजेपी के खिलाफ है, सड़कों पर लड़ेगा। लेकिन पेपर लीक की जो घटनाएं हुई राजस्थान के अंदर उस समय, उनके मैं छोड़ूंगा नहीं उस मामले को, उसको मैं उठाऊंगा नए सिरे से। उसमें चाहे आरोपी बीजेपी पार्टी के और चाहे कांग्रेस के, जो भी आरोपी हैं वो सलाखों के पीछे जाएंगे।
जो
आरपीएससी के मामले में, पेपर लीक के मामले में, रीट के मामले में, तमाम लोगों को।
नीट नीट का पेपर भी लीक होने की खबरें आ रही है, उसको लेकर
देखिए देश में नीट का पेपर जो लीक हुआ, कल से बच्चे सोशल मीडिया पर चला, मेरे पास ज्ञापन लेके भी आए थे। मैं ये मोदी सरकार का शायद बड़ा एक फेल्योर है कि नीट का पेपर आउट हो गया। मैं मांग करता हूं प्रधानमंत्री और तमाम उन जो नवनिर्वाचित सरकार होगी कि नीट का पेपर रद्द करे। इसको लेके बच्चे वहाँ बैठे, हम भी इस आंदोलन के अंदर कूदेंगे और नीट का पेपर एक बार रद्द करवाएंगे।
एनडीए की तरफ से अगर आपके पास में कोई ऑफर आता है, मंत्री पद दिया जाता है या कोई बड़ा ऑफर आता है तो आप स्वीकार करेंगे कि नहीं करेंगे?
ठुकरा देंगे, स्वीकार नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे, मतलब आपकी लड़ाई जारी रहेगी।
मैं जनता से इस विश्वास के साथ जीत के आया हूँ कि मैं मोदी का विरोध करूँगा, किसान जवान की बात वहाँ उठाऊंगा और इस, इस निरंकुश जो सोच की सरकार है बीजेपी एनडीए की, इसकी खिलाफत करूंगा। तो मैं उनके साथ नहीं जा सकता।
राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का भविष्य क्या है राजस्थान में? जो पंचायत पंचायत चुनाव है, नगरपालिका चुनाव है और उपचुनाव जो खींवसर का होने वाला है, उस पर सबकी निगाहें हैं।
देखिए उपचुनाव में तो आपको पता है कि सात आठ बार खींवसर में चुनाव लड़े, कांग्रेस भी मेरे सामने आ रही, भाजपा भी आ रही, जमानतें जब्त हुई दोनों पार्टियों की। यहाँ खींवसर में तो कोई लेना नहीं, खींवसर की जनता तो अपने हिसाब से चलती है। यहाँ तो दो तरह का वोट है, एक हनुमान के पक्ष का और एक हनुमान के विरोध का। जो पक्ष का है वो मेरी तरफ रहेगा, विरोध का वो अपने आप कांग्रेस बीजेपी भी एक हो जाती है, कई बार यहाँ पर देखा आपने। ये भी लड़ेंगे तमाम जो उपचुनाव। आप ये क्यों दे रहे हो? देवली उनियारा जो सीट है वह मेरी पार्टी के बीस हज़ार वोट आए थे, झुंझुनू में जो हमारा समर्थित उम्मीदवार लड़ो पचास हज़ार के करीब वोट लिए थे। तमाम सीटों पर आरएलपी मजबूत है राजस्थान के अंदर। हो सकता है कि हमारी सीट एक आई, तो आप ये थोड़ी मान सकते हो कि हमारा प्रभाव नहीं है। सीट तो कांग्रेस की भी बहुत कम आई थी, अब आगे ना वापस आठ तीन रन मिलके जब मिले तो बहुत बड़ा हो गया। और यही अलायंस अगर विधानसभा चुनाव से पहले हो जाता तो कांग्रेस आरएलपी अलायंस सत्ता के अंदर होता। ये दुर्भाग्य है कि नेता अपनी छोटी सोच और स्वार्थ के कारण ये पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये जो कांग्रेस धड़ों में बंटी हुई इसका बहुत बड़ा नुकसान आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी को उठाना पड़ेगा।
अंतिम सवाल पूछूंगा खींवसर को लेकर। खींवसर में आपका फोकस ज़्यादा है विधानसभा चुनाव के बाद, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव में आपकी पार्टी का प्रदर्शन जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ। आपकी तीन सीटों में से एक हो गई और अब आगे आपको उपचुनाव भी लड़ना है, तो किस तरीके से आप खींवसर में अपने गढ़ को मजबूत करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि विधानसभा में आप केवल उनतीस सौ से जीते, इस चुनाव में आपको केवल चार हज़ार वोटों की लीड मिली है।
देखिए चार हज़ार की बढ़त का कारण आपको पता है कि जो निर्दलीय प्रत्याशी पहले लड़ा था पंद्रह हज़ार वोट, वो वोट भी बीजेपी की तरफ चला गया निर्दलीय प्रत्याशी। और कांग्रेस का जो उम्मीदवार था उस गांव से था, तो उस गांव में बड़े वोट मिले, जो उनका खुद का गांव है ज्योति मिर्धा का, और करीब करीब आधा वोट उधर चला गया। तो लीड चार हज़ार से मिल गई और लीड लीड होती है, वो चार हज़ार से मिले, एक हज़ार से मिले, चाहे सौ वोट से मिले। अब सारे लोग एक, लेकिन मैं आपको उपचुनाव के अंदर विश्वास इतना ही दिला सकता हूँ कि आरएलपी पार्टी उपचुनाव या बीस, पच्चीस, तीस हज़ार वोटों जीतेगी, सरकार को हराएगी खींवसर के अंदर। उसके लिए हम रणनीति बना लेंगे, जितने काम है वो करेंगे और खींवसर की जनता खुद चुनाव लड़ेगी। जिस तरह पिछली बार कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ा था, वो चुनाव पिछली बार खींवसर की जनता ने सरकार वर्सेज हनुमान बेनीवाल बनाया था, जीते। इसी तरह इस बार भी सरकार वर्सेज आरएलपी का चुनाव बनेगा और निश्चित रूप से खींवसर में बड़े बढ़त से हम जीतेंगे।
चुनाव लड़ेगा कौन, जनता का एक सवाल है कि खींवसर में उम्मीदवार कौन हो?
वो बता देंगे ना, टाइम आते ही हो जाएगा, पूछेंगे लोगों को, पूछ के बनाता
गठबंधन से लड़ना पड़े तो?
तो अभी तो गठबंधन में है ही, मैं तो चाहता हूँ गठबंधन लंबा चले, मेरी, मेरी ये इच्छा है। अब आगे तो भाग्य पे सारी बात है। मेरी तरफ से कोई ऐसा काम नहीं होगा। अगर मेरी तरफ से मुझे करना होता तो अभी मौका था, इन्होंने मुझे नहीं बुलाया और मैं चला जाता, मैं क्यों कहता फिर बताओ मुझे। लेकिन मैंने कहा इनको इनकी गलती का एहसास दिलाया कि तुम गलत हो, अभी सुधारो गलती को, सुधारी, इन्होंने मुझे बुलाया है। और अब मीटिंग के अंदर अगर बुलाएंगे आमंत्रित करने को जाऊंगा, और मीटिंग में नहीं बुलाएंगे शपथ ग्रहण के साथ इनके साथ नारे लगाता रहूँगा वहाँ पे, फिर बिना बुलाए इंडिया अलायंस के साथ।
रहेंगे इंडिया गठबंधन तो ये थे हनुमान बेनीवाल, नागौर के नवनिर्वाचित सांसद, जिनका ये कहना है कि वो इंडिया गठबंधन के साथ में थे, साथ में हैं और साथ में रहेंगे। लेकिन खींवसर उपचुनाव को लेकर अभी भी पत्ते खोले नहीं हैं। देखते हैं कि आने वाले उपचुनाव में क्या गुल खिलाते हैं। सहयोगी रियाज के साथ हनीफ खान।